uptet 2021 विवादित प्रश्नों के मामले में माननीय कोर्ट में एक बार फिर से महत्वपूर्ण सुनवाई हुई है। माननीय कोर्ट के द्वारा uptet 2021 के विवादित प्रश्नों में क्या कुछ कहा गया है, इसके बारे में विस्तारपूर्वक बात करेंगे। आप लोग प्लीज लास्ट तक बने रहिएगा। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Wisdom Master चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, uptet 2021 के विवादित प्रश्नों के संदर्भ में माननीय कोर्ट में हुई सुनवाई के लिए अपडेट है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने uptet के आठ विवादित प्रश्नों को लेकर के दाखिल याचिका पर परीक्षा नियामक प्राधिकारी से विस्तृत जवाब मांगा है। यह आदेश न्यायमूर्ति सिद्धार्थ ने रोबिन जायसवाल व 200 अन्य की याचिका पर अधिवक्ता अभिषेक राय व अन्य को सुनकर दिया। याचिका में uptet के आठ विवादित प्रश्नों को गलत बताया गया है। कहा गया है कि इससे, इसमें जो चार प्रश्न 2017 के थे, उन चार प्रश्नों में से तीन प्रश्नों के उत्तर माननीय सुप्रीम कोर्ट से गलत माने गए थे और इस वर्ष फिर वे चार प्रश्न पूछे गए हैं। मांग है कि विवादित प्रश्नों का विषय विशेषज्ञों से सही उत्तर प्राप्त कर उनके नंबर सभी अभ्यर्थियों को दिए जाएं। अब पीएनपी से इसके संबंध में जवाब मांगा गया है माननीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। पीएनपी और शासक की तरफ से क्या कुछ जवाब दिया जाता है ये महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि इन सभी विवादित प्रश्नों पर पहले ही सुनवाई हो चुकी है। वर्ष 2017 के uptet के मामले में माननीय सुप्रीम कोर्ट में और आदेश भी आ चुका था। बावजूद इसके पीएनपी ने गलत तरीकों से इन प्रश्नों को शामिल किया, शामिल तो किया और जो प्रश्न के उत्तर पहले उनके द्वारा 2017 में माने गए थे उन प्रश्नों के उत्तर भी उन्होंने बदल दिए थे। इसी वजह से इतना विवाद हुआ है uptet 2021 को लेकर के। उम्मीद करती हूँ कि सभी अभ्यर्थियों को इसके संदर्भ में न्याय मिले और जिनका एक दो नंबर से रुक रहा होगा uptet क्वालिफाई होने से, उनका भी क्वालिफाई हो सकता है जब ये सभी चीज़ें निस्तारित होंगी। इसी वजह से पीएनपी के द्वारा uptet 2021 के रिजल्ट प्रिंट में अभी विलंब किया जा रहा है, ताकि माननीय कोर्ट की तरफ से अगर एक आध नंबर बढ़ता है तो फिर से रिजल्ट को प्रिंट करने की आवश्यकता न पड़े। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। ऐसे ही अपडेट पाने के लिए आप Wisdom Master चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.